हलो फ्रेंड्स मैं हूं मेगा और मैं आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ आज का जो मेरा ये वीडियो है वो इस्पेशली ट्वीन्स मॉम के लिए है तो आज मैं आपको बताऊंगी कि जो ट्वीन्स मॉम होती है अगर वो ब्रेश फीडिंग करा रही है तो उनको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए सबसे पहली बात जो आपको ध्यान रखनी चाहिए वो है कि आपको अपनी खिलाइप लाइप का विसेज ध्यान रखना है और दूसरा काम आपको ये करना है कि आपको भूके नहीं रहना है ठीक है, आपको हर 1-2 घंडे वाद कुछ ना कुछ खाना जरूर है और टीसरा काम आपको ये करना है कि आपको दूध दिन में कम से कम 2-3 गलास जरूर लेना है जी हाँ, और अगर आपको दूध नहीं पसंदे तो आप क्या कर सकती है कि आप जो है प्रोडिन पाउडर डाल के ले लीजिए या आप गुड के साथ ले सकती है या आप कोई भी चॉकलेटी बहुत सारे पाउडर आते हैं आप कोई भी डाल के लेकिन दूध जरूर लीजिए ठीक है और एक चीज़ और ध्यान रखें कि जब भी आप बच्चे को दूध पिलाए तो आप खाली पेट दूध ना कि अगर बच्चे को खाली पेट दूध पिलाने बैठ जाएंगी तहसी कहोगा है तो बच्छे का पेट ही भरेगा बस बच्चा पीता ही रहेगा लगातार और आप बहुत जादा गुस्टा таких है क्यश्य खाली पेट मंन नही आपको चौथा काम ये करना है कि आपको पानी जरूर पीना है जी हां आपको पानी का भी विसेज ध्यान रखना है आप कम से कम दिन में 10-12 गलास पानी जरूर पीए इसको एगनोर ना करें और जो है आपको पांचमा काम ये करना है कि डिलिबरी के बाद भी हमको जो है कैल्स कुई कराते हैं तो हमारी बॉड़ी का वैलिस जो है बराबर बना रहता है और हमको भी कोई दिककत नहीं होती है तो आपको इसका ज़रूर ध्यान रखना है और हाँ दूद अगर आप से आप दूद को कैसे पीए, आप काम कर सकती है आप सुबह गलास दूद ले लिजिए, साम को गलास दूद ले लिजिए और ईग गलास तुफैर में ले लिजिए पर लें जर остав हो टीक है अगर आपको मेरी वीडिए पसंद आई तो प्लीज इसको लाइक करें और सब्सक्राइब करें और हाँ कमेंड करके जरूर बताएं अगर कोई मेरा ये वीडिए देख रहाए अगर आपकी काम का ये वीडियो नहीं है तो आप इसको सेर जरूर करें था कि मैंने ये वीडियो जिन लोगों के लिए बनाया है उनलों के पास जरूर पहुचे So thank you friends, मिलते हैं अगले वीडियो में